Hello friends, मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल the science comrade में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आप सभी के कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं। तो आज उसी सीरीज में बच्चों मैं आपके लिए लाया हूं CONCENTRATION TERM PART-6, और आज का मेरा जो लेक्चर है वो भी NORMALITY के ऊपर रहने वाला है। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है, मैं NORMALITY का पार्ट 1 डाल चुका हूं। जिन भी भैया ने मेरा NORMALITY पार्ट 1 नहीं देखा वो तुरंत से यूट्यूब पर टाइप करें SCIENCE_COMRADE NORMALITY पार्ट 1, तो तुरंत मेरा वीडियो आ जाएगा, उस वीडियो को देख के आए। अगर कोई भैया डायरेक्ट इस वीडियो पे आ जाता है तो घबराने की जरूरत नहीं है, मैं इसमें भी क्या है बेसिक कॉन्सेप्ट NORMALITY के सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा। हालांकि अगर आप पिछला वीडियो देख लेते हो तो इक्विवेलेंट वेट को क्रिस्टल क्लियर कर दोगे, लेकिन मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि NORMALITY को दोबारा से अच्छे से समराइज करूं। देन आपको पता है न्यूमेरिकल तो रह ही गए थे, क्योंकि हमारा जो पिछला लेक्चर था पार्ट 1 वो उसकी लेंथ ज़्यादा हो रही थी बच्चों, तो इसके कारण मुझे क्या है सेपरेट वीडियो करना पड़ा न्यूमेरिकल पर। तो मैं न्यूमेरिकल तो कराऊंगा ही करूंगा, कराऊंगा आज, क्योंकि मुझे आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्रिस्टल क्लियर कराना है बच्चों। लेकिन साथ में क्या करूंगा बच्चों, साथ में मैं आपको थोड़ी देर पहले मैं दोबारा से कुछ फॉर्मूले जो भी NORMALITY के कॉन्सेप्ट हैं वो सारे दोबारा से समराइज करा दूंगा, क्योंकि जो भी भैया इस वीडियो में डायरेक्ट आ गए हैं उनको कोई दिक्कत ना बने। और लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले बच्चों मैं एक चीज और बताना चाहूंगा आपको, आपको मेरे लेक्चर को देखने से पहले मेरी एक बात याद रखनी है। आपको क्या है, मेरे वीडियो को देखने के बाद तुरंत से क्या करना है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कहने का मेरा मतलब है, अगर आप NEET की तैयारी कर रहे हो, आईआईटी की तर-, तैयारी कर रहे हो, CUET की तैयारी कर रहे हो या किसी भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कोई से भी स्टेट बोर्ड हो, तुरंत क्या करना है, मेरा लेक्चर देखना है, उसके बाद तुरंत जाना है, गूगल पे मिल जाते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी हैं आपके पास बुक होंगी, सारी सॉल्व करनी है। NORMALITY मुझे नहीं लगता मेरे वीडियो को देखने के बाद आपसे एक भी न्यूमेरिकल ऐसा हो जो ना बने। क्रिस्टल क्लियर। तो मैं निशांत चौधरी आप सभी बच्चों का अपने और आप सभी के प्यारे से चैनल द SCIENCE_COMRADE में स्वागत करता हूं, और मैं हेडिंग डालता हूं NORMALITY। तो आ जाओ बच्चों, आज हम इसको जड़ से उखाड़ फेंकते हैं, NORMALITY। तो NORMALITY बच्चों आप सभी को पता है, है क्या, तो मैं एक बार और डिफाइन लिखा देता हूं, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट को मैं क्रिस्टल क्लियर कर चुका हूं। तो आ जाओ बच्चों, NORMALITY क्या होता है बच्चों, तो the equivalent weight, equivalent weight of solute, equivalent weight of solute, weight of solute present in, present in 1 litre of solution, अगर मैं आपको NORMALITY को एक तरीके से स्पष्ट कराऊं तो मैं कहना चाह रहा हूं कितना equivalent weight of solute present होगा एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन में। मैं थोड़ा सा प्रीवियसली आऊं, मुझे बताइए बच्चों, मैंने मोलैरिटी को आपको डिफाइन किया था, कैसे डिफाइन किया था? तो बच्चों मोलैरिटी को डिफाइन किया था कितने number of moles of solute present हैं एक लीटर ऑफ सॉल्यूशन में, तो वहां पर मोल की बात करी थी बच्चों, यहां पर इक्विवेलेंट वेट की बात कर रहा हूं। तो जब मैं आपको न्यूमेरिक, जब मैं आपको फॉर्मूले दूंगा तब आपको और कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअल में इक्विवेलेंट वेट होता क्या है। लेकिन यहीं से थोड़ा सा टेक्टिकली मैं आपको थोड़ा सा दिमाग में डाल दूं बच्चों, इक्विवेलेंट वेट होता क्या है। तो सुनो बच्चों, इक्विवेलेंट वेट होता क्या है, हालांकि मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं लेकिन दोबारा से सुनो। इक्विवेलेंट वेट क्या होता है बच्चों? इक्विवेलेंट वेट को अगर मैं डिफाइन करूं तो इसको सीधे से शब्दों में लिख सकता हूं, मोलर मास अपॉन वैलेंसी या एन फैक्टर। इसका एक्चुअल फॉर्मूला तो ये है, इसी को मैं क्या कह देता हूं, वैलेंसी। तो यही है इक्विवेलेंट वेट। क्या है बच्चों equivalent? Molar mass upon N factor या फिर वैलेंसी। अब क्या है, क्राइटेरिया में डिवाइड हो जाता है। जैसे आपको देता है NORMALITY निकालनी है किसी एसिड की, NORMALITY निकालनी है किसी बेस की, NORMALITY निकालनी है किस सॉल्ट की। तो इन तीन कॉन्सेप्टों पर क्वेश्चन आ जाते हैं और भैयाओं से हिलते नहीं है क्योंकि उन्हें इक्विवेलेंट वेट निकालना नहीं आता। मैं आपको प्रीवियस वीडियो में भी बता के आया हूं कि इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालें, जिन भी भैयाओं को डाउट है वो देखें। लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा सा स्पष्ट, मतलब पूरे कॉन्सेप्ट को तो नहीं समझाऊंगा, लेकिन जल्दी जल्दी स्पेसिफाइड करूंगा, थोड़ा समराइज करने की कोशिश करूंगा बच्चों, और मुझे लगता है आपको आएगा भी। अगर मैं आपसे बात करूं, तीन क्राइटेरिया में बांट देता हूं। अगर एसिड है, बेस है, यही तीन चीज मिलेंगी, टेंशन ना लें बच्चे, और पि-, पिछले वीडियो में मैं सॉल्व कर चुका हूं, और जो भी मिलेगा, और सॉल्ट है, तो इनके लिए क्या-क्या फॉर्मूला हो जाएगा इक्विवेलेंट वेट का। तो बच्चों आ जाओ, एसिड की कहानी में अगर इक्विवेलेंट वेट की मैं बात करूंगा बच्चों, तो एसिड की कहानी में हो जाएगा इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा molar mass upon basicity, molar mass upon basicity. अगर बेस की बात करूं तो इसमें क्या हो जाएगा, equivalent weight is equal to molar mass upon acidity बच्चों। अगर मैं सॉल्ट की भाषा में बात करूं बच्चों, तो इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा बच्चों नंबर, कितना चार्ज है किसी आयन पर, या तो कैटायन देख लूं या एनायन देख लूं, एक चीज, तो मोलर मास तो ऊपर सेम रहेगा, अपॉन में चार्ज ऑन कैटायन या एनायन, एक बारी में एक देखना है, चार्ज ऑन कैटायन और चार्ज और एनायन, एक चीज देख लो, और एनायन, या तो कैटायन का चार्ज देख लो या एनायन का चार्ज देख लो। जैसे एग्जांपल लेके बताता हूं मैं बच्चों आपको, सपोज करो एसिड है, सपोज करो मैंने लिख लिया HCl, तो मुझे बताइए HCl क्या है? Hydrochloric acid. तो मुझे बताइए H पॉजिटिव Cl नेगेटिव, एक H पॉजिटिव रिलीज कर रहा है। मुझे बताओ ये इसकी एसिडिटी डिफाइन कर रही है। एच टू एस ओ फोर की बात कर दूं तो मुझे बताइए यहां से two H positive S O four two negative, दो रिलीज कर रहा है। अब आ जाते हैं बेस। तो बेस की अगर मैं बात करता हूं तो मुझे बताओ बच्चों मैं लिख सकता हूं NaOH। मुझे बताइए Na पॉजिटिव OH नेगेटिव, ये इसकी एसिडिटी डिफाइन कर रहा है। दूसरा एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं बच्चे सी ओ ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये भी बेस है बच्चों, ये भी एसिडिटी डिफाइन कर रहा है 2। अब मुझे बताइए सॉल्ट की भाषा, तो NaCl एग्जाम्पल ले लूं बच्चों तो यहां से क्या हो जाएगा Na पॉजिटिव Cl नेगेटिव। तो यहां पर चार्ज देखिए एक बारी में एक। तो मुझे नहीं लगता आपका कोई भी दिक्कत हुई होगी। इक्विवेलेंट वेट को मैंने बताया अच्छे से कि क्या होता है, हालांकि जिन भैयाओं ने पुराना वीडियो देखा है उनके कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होंगे। तो सबसे पहले NORMALITY होती क्या है बच्चों? Equivalent weight of solute present in 1 litre of solution. बच्चों इक्विवेलेंट वेट को डिफाइन करूं तो molar mass upon N factor या वैलेंसी से डिफाइन कर सकता हूं। अगर एसिड दिया है, NORMALITY निकालनी है तो मोलर मास अपॉन बेसिसिटी से डिस्क्राइब करो। अगर बेस दर दे रखा है तो मोलर मास अपॉन एसिडिटी से डिफाइन करो। अगर सॉल्ट दे रखा है तो मोलर मास अपॉन कैटायन का चार्ज देखो या एनायन का चार्ज देखो। एक बारी में एक चार्ज देखना। अगर कैटायन का देख रहे हो तो एनायन का नहीं देखना, एनायन का देख रहे हो तो कैटायन का नहीं देखना। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, तो मुझे नहीं लग रहा कोई दिक्कत हुई होगी। तो आपका कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हुआ, NORMALITY होती क्या है। अब मैं फॉर्मूलाओं पर बात करूंगा और धड़ाधड़ से हम कॉन्सेप्ट सीखेंगे, देन न्यूमेरिकल पर जंप करेंगे। तो मुझे नहीं लगता आज के वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दिक्कत होगी। धड़ाधड़ आप क्या करेंगे, सारे क्वेश्चंस बनाएंगे। ये मेरा वादा है, आपके गुरुजी का वादा है। बस आपको क्या है, निरंतर क्वेश्चन करने हैं। हालांकि मैं आपसे माफी मांगूंगा थोड़ी देर, क्योंकि मेरे जो लेक्चर है ये 9 से 10 दिन में आया है। इसका जो मेन रीज़न था कि मेरे ना पता नहीं एक पिंपल्स बहुत ज़्यादा हो रहे थे, फुंसियाँ बहुत निकल रही थी और फिर छाले भी हो गए थे कई सारे, तो उसको थोड़ा सा समय लग गया, 3-4 दिन लग गया। बिना टैबलेट के सोच रहा था सही हो जाए, लेकिन अंत में टैबलेट लेनी पड़ी और अब मैं फिट हूँ, तो आज इसलिए इस लेक्चर को लाया हूँ। तो बच्चों आ जाओ, सबसे पहले फॉर्मूले पर बात कर लेते हैं गुरुजी। तो NORMALITY के फॉर्मूले क्या हैं गुरुजी? तो सबसे पहले मैं क्या है जितने भी फॉर्मूले उनको इंट्रोड्यूस कराऊंगा, तभी तो आपसे क्वेश्चन बनेंगे बच्चों। तो NORMALITY क्या होता है बच्चों, तो इसको अगर मैं बोल दूं आपसे सिंपल सी भाषा में, ये होता है given mass upon equivalent weight, equivalent weight into one upon volume in litre. तो बच्चों इस फॉर्मूले को आप तुरंत याद कर लें, या क्वेश्चन इतने करा दूंगा कि अपने आप याद हो जाएंगे और कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा कि बच्चों NORMALITY को एन से डोनेट करते हैं, given mass upon equivalent weight into one upon volume in litre होता है। बच्चों इसको अगर मैं खोलूंगा तो मैं इसको जब खोलूंगा तो इक्विवेलेंट वेट आप बच्चे सभी जानते हो क्या होता है गुरुजी। अगर जनरल बात करूं मैं एसिड बेस सॉल्ट की ना करके जनरली बात करूं तो इक्विवेलेंट वेट होता है गुरुजी मोलर मास अपॉन वैलेंसी या एन फैक्टर। खत्म कर दो बच्चों। तो मुझे बताइए यहीं से मैंने क्या डिस्क्राइब कर लिया, दूसरा फॉर्मूला डिस्क्राइब कर लिया। तो बच्चों अब मैं क्या लिख दूंगा NORMALITY का फॉर्मूला बच्चों, तो बच्चे क्या लिख दोगे, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी। गुरुजी आप लिख दोगे गिवन मास बिल्कुल अपॉन मोलर मास बिल्कुल बच्चों upon valency into one upon volume in litre. तो मुझे नहीं लगता बच्चों कोई दिक्कत हुई होगी, केवल आपने क्या किया, इक्विवेलेंट वेट को समझाया मैंने और आपने इक्विवेलेंट वेट को क्या कर दिया, molar mass upon valency. Crystal clear बच्चों। तो इन दोनों फॉर्मूलों को नोट करें, कोई बच्चा याद नहीं करेगा, बस मुझ पे विश्वास करे। इस वीडियो के अंत तक आते आते इन फॉर्मूलों को याद करने की जरूरत नहीं पड़ने दूंगा, चुटकियों में दबा दबा के क्वेश्चन करा दूंगा। क्रिस्टल क्लियर सारे कॉन्सेप्ट हम करते हैं एक एक, कोई भी NORMALITY आपको मैंने मोलैरिटी पढ़ाया, परसेंटेज वेट बाय वेट पढ़ाया, मोलैलिटी पढ़ाया, किसी भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लो, कोई भी मैंने नहीं छोड़ा, सारे कॉन्सेप्ट जहां से क्वेश्चन पूछे गए सब निचोड़ के आपके लिए ला रहा हूं। कंटेंट क्वालिटी है, अगर आप सोच रहे हो कि NEET के लेवल का नहीं, आईआईटी लेवल का, हाँ एडवांस की मैं बात नहीं कर रहा, jeemains तक का पूरा लेवल जा रहा है, बोर्ड के भैया भी और NEET के आईआईटी जो भी अगर देख रहे हैं, बस बच्चों ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो मेरी। क्लियर। तीसरे नंबर पर अगर मैं फॉर्मूले की बात करता हूं बच्चों, अब क्वेश्चन में क्या है, अगर क्वेश्चन में क्या दे दिया जाए, एमएल में अगर आ जाए तो गुरुजी क्या करेंगे, तो मैं कुछ नहीं करूंगा। मुझे बताइए अगर वॉल्यूम एमएल में दे दिया तो मुझे बताइए एक लीटर कितना होता है बच्चों, तो आप बच्चों को पता है गुरुजी एक लीटर होता है एक हजार एमएल। खत्म कर दो बच्चों, क्रिस्टल क्लियर, मुझे नहीं लग रहा कोई दिक्कत है। लिख दूं NORMALITY का formula, NORMALITY is equal to बच्चों given mass upon equivalent weight लिख दूं या मोलर मास अपॉन वैलेंसी लिखता हूं बच्चों, into thousand upon volume in ML. तो एक और फॉर्मूला बच्चों लिख लो, हालांकि मुझे बताने की इस फॉर्मूले को जरूरत नहीं थी, ये कॉन्सेप्ट सब बच्चों को आता है, हर एक जो भी बच्चा है, मुझे नहीं लगता कि इसको बिना सीखे यहां तक आए होंगे, क्योंकि एक दो तीन चार की मैथ में ही पढ़ लेते हैं हम। वन लीटर इज इक्वल टू एक हजार एम एल। तो बच्चे क्या है, कभी कभी लीटर में क्या कर देते हैं, एक हजार से इंटू नहीं करते और टीचर उनको नंबर काट देते हैं या हमारे न्यूमेरिकल गलत हो जाते हैं। तो बच्चों कैलकुलेशन का इंपॉर्टेंस रखना है, ये तीसरा फॉर्मूला केवल और केवल प्योरली उसी पर बेस है। क्लियर बच्चों?
आ जाइए अब चौथे फॉर्मूले की तरफ। अब क्या है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट में मैं क्रिस्टल क्लियर कराऊंगा बच्चों। कभी-कभी क्या देता है, चौथे फॉर्मूले के लिए कॉन्सेप्ट है। कभी-कभी क्या देता है बच्चों, कभी-कभी क्या है, आपको डेंसिटी दे देगा और परसेंटेज वेट में दे देगा, तब क्या NORMALITY का फॉर्मूला लगाना है। तो ये क्वेश्चन क्या है, पिचानवे से निन्यानवे परसेंट भैयाओं पर नहीं हिलता, क्योंकि उनको फॉर्मूला ही नहीं पता होता। तो मैं क्या करूंगा, आपके लिए फॉर्मूला लाया हूं, इसको आप क्या करोगे, मैं न्यूमेरिकल भी कराऊंगा अच्छे से, लेकिन आप इसको याद कर लोगे। हालांकि मैं याद नहीं कराता, लेकिन ये फॉर्मूला अगर आता है तभी आपसे क्वेश्चन बनेगा, नहीं तो वो न्यूमेरिकल बनेगा नहीं। आपने जिन भी भैयाओं ने देखे हैं, जो भी ड्रॉपर होंगे, उन्होंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में भी वो देखा होगा, टैकल नहीं होता बिना फॉर्मूला के। तो वही फॉर्मूला है। अगर बच्चों क्वेश्चन में लिखना है ऐसे ही, नोट्स ऐसे ही बनाने, अपने नोट्स हम कैसे भी बनाएं। अगर क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन में परसेंटेज वेट और डेंसिटी दिया है, और डेंसिटी दिया है, डेंसिटी दिया है, तो NORMALITY कैसे निकालें? तो बच्चों NORMALITY कैसे निकालें, कैसे निकालें, आ जाइए बच्चे। तो सिंपल सा बताऊंगा बच्चों और कॉन्सेप्ट खत्म कर दूंगा। तो एक फॉर्मूला है बच्चों, NORMALITY is equal to percentage weight into density का सिंबल डी बोल दिया है, वैसे रो होता है, into thousand upon hundred into equivalent weight. और इक्विवेलेंट वेट को आप जानते हो बच्चों, तो ये हमारा फॉर्मूला है, आप दिमाग में डालोगे बच्चों इक्विवेलेंट वेट क्या होता है। तो गुरुजी ने आपको बताया है इक्विवेलेंट वेट जनरल में बात करूं तो गुरुजी होता है molar mass upon N factor या वैलेंसी। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, तगड़े से, मुझे नहीं लग रहा कोई दिक्कत होगी। खत्म करो NORMALITY। अगर क्वेश्चन में परसेंटेज वेट और डेंसिटी दिया है बच्चों, NORMALITY का क्या फॉर्मूला बन जाएगा? फिर वो question given mass upon molar mass upon valency into one upon volume से नहीं होगा टैकल, कहां से होगा? Percentage weight into density into thousand upon hundred into equivalent weight. और इक्विवेलेंट वेट को क्या लिख सकते हैं बच्चों? मोलर मास अपॉन वैलेंसी। इसको आपको पता है एसिड में क्या होगा, बेस में क्या होगा, सॉल्ट में क्या होगा, और कुछ स्ट्रक्चर भी हैं जो आपको पार्ट वन में क्रिस्टल क्लियर कराए गए थे। तो मुझे नहीं लगता इन चारों फॉर्मूलों में कोई दिक्कत होगी कि नहीं। अब आ जाते हैं पांचवें कॉन्सेप्ट पर और पांचवें फॉर्मूलों पर, पांचवें फॉर्मूले पर। जो एक भी कॉन्सेप्ट मैं नहीं छोड़ूंगा बच्चों, आपको अगर विश्वास नहीं है तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों से चेक करना है कि गुरुजी के कॉन्सेप्ट कितने जा रहे हैं। तो पांचवें फॉर्मूले की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो पांचवा फॉर्मुलेटी, अ, कॉन्सेप्ट है what is the relation between, रिलेशन बताना है बच्चों मोलैरिटी का और NORMALITY का। What is the relation between molarity and NORMALITY? तो मैं आपसे कुछ नहीं कहूँगा, केवल और केवल क्या है आपको क्या है फॉर्मूले लिखवाऊँगा और आपके कॉन्सेप्ट को खत्म कर दूँगा, क्योंकि मेरा मोलैरिटी का लेक्चर देखा है तो मुझे नहीं लगता आपको मोलैरिटी नहीं आई होगी। अब मैं NORMALITY का पहला लेक्चर तो ले ही चुका हूँ, तो मुझे नहीं लगता इसका फॉर्मूला नहीं आएगा। आपको खुद रिलेशन स्टेबलाइज करा दूँगा। तो बच्चों मैं दोनों फॉर्मूले लिख दूँ आपके, उससे आ जाओ। तो बच्चों क्या लिखते हो आप NORMALITY का फॉर्मूला? गुरुजी ने अभी पढ़ाया है, given mass upon molar mass upon valency into one upon volume in litre. बच्चों यही लिखते हो NORMALITY का फॉर्मूला। इसको ब्रैकेट में बंद कर दूँ बच्चों? बिल्कुल कर दो गुरुजी। मुझे बताइए बच्चों, मोलैरिटी एक लेक्चर पहले की ही बात है, मोलैरिटी को भी स्पष्ट किया था बच्चों। क्या लिख दूँगा फॉर्मूला? बच्चों लिख दूँगा given mass upon molar mass, क्योंकि यही क्या होता है mole into one upon volume in litre. Crystal clear बच्चों? तो मैं क्या कर दूँगा, इसको भी बंद कर दूँगा। अब मैं आप दो-, आपसे क्या है रिलेशन पूछ रहा है NORMALITY और मोलैरिटी में, यहीं से चेक करा लूँ। मुझे बताओ बच्चों NORMALITY क्या कह रही है? Given mass upon molar mass upon valency into one upon V. यहां क्या कह रहा है? Given mass upon molar mass into one upon V. मुझे बताओ बच्चों, जब आप देख रहे हो तो मुझे बताओ, इसको इक्वेशन वन मान लूँ, इसको इक्वेशन टू मान लूँ, मुझे बताओ सारे टर्म कटते नजर आ रहे हैं। गिवन मास से गिवन मास कट जाएगा, मोलर मास से मोलर मास कट जाएगा बच्चों, वॉल्यूम से वॉल्यूम कट जाएगा। मुझे बताओ NORMALITY रह जाएगा, मोलैरिटी रह जाएगा, एन फैक्टर और वैलेंसी रह जाएगा। तो जब इसको आप टैकल कर लोगे, आप सभी को करना है, नहीं तो यहां से समझ ही आ गया है। मुझे बताओ क्या बच जाएगा बच्चों रिलेशन? तो बच्चों रिलेशन यही बच जाएगा, NORMALITY is equal to N factor into molarity. खेल खत्म बच्चों, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आप अपनी कॉपी में जरूर और थ्री स्टार लगा लें। इस पे कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आ रहे हैं और भैया से नहीं हिलते हैं, जबकि इससे इजी कुछ नहीं हो सकता। NORMALITY क्या होता है? Valency into molarity. Crystal clear बच्चों। ये था बच्चों पांचवा कॉन्सेप्ट। अब छठवें क्वेश्चन कॉन्सेप्ट की बात करूँगा मैं, देन आपसे न्यूमेरिकल पर बात करूँगा और कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्रिस्टल क्लियर कर दूँगा। तो छठवां कॉन्सेप्ट क्या होने वाला है बच्चों? तो छठवां कॉन्सेप्ट होने वाला है बच्चों, क्या NORMALITY टेम्परेचर पर डिपेंड करती है? तो मैं आपसे सिंपल सा पूछ रहा हूँ, is NORMALITY is depend on temperature. Concept sixth है हालाँकि, is NORMALITY depend on temperature बच्चों, क्या NORMALITY डिपेंड करती है टेम्परेचर पर?
temperature. तो बच्चों आप कहोगे यस बिल्कुल गुरुजी, क्यों कह रहे हो, मुझे बताओ मोलैरिटी मैंने पढ़ाया था तो मोलैरिटी क्या था? Number of moles of solute present in 1 litre of volume of solution. कहने का मतलब है 1 लीटर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन में कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं। तो मुझे बताओ मोलैरिटी अफेक्ट करता था टेम्परेचर से? बिल्कुल करता था गुरुजी। क्या रीजन दिया था आपके गुरुजी ने आपको? अब तो आपको क्या है याद भी हो गया होगा, आपके गुरुजी ने ये रीजन दिया था अगर मैं टेम्परेचर से खेलूंगा तो वॉल्यूम में से भी तो खेलना पड़ेगा, अगर टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा घटाऊंगा तो वॉल्यूम भी तो बढ़ेगा घटेगा बच्चों। जब वॉल्यूम पर फर्क आएगा तो वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मोलैरिटी के, तो मोलैरिटी पर भी दिक्कत होगी बच्चे। सेम कंडीशन यहां पर भी होगी, तो मैं इसको यस कहूंगा। क्यों? क्योंकि NORMALITY का भी फॉर्मूला बच्चों क्या है, NORMALITY भी क्या है, given mass upon molar mass into valency into one upon volume in litre. तो बच्चों यहां से मुझे नहीं लगता किसी को दिक्कत हुई होगी, क्योंकि NORMALITY के फॉर्मूले में वॉल्यूम का टर्म है और वॉल्यूम का टर्म है तो वॉल्यूम क्या करेगा, चेंज विद टेम्परेचर। अगर ये चेंज हो सकता है टेम्परेचर के साथ तो मुझे बताओ NORMALITY भी तो चेंज बढ़ेगी घटेगी, तो डिपेंड करेगा कि नहीं करेगा। तो मुझे नहीं लगता छह के छह कॉन्सेप्टों को आपको दिमाग में मैं डालने में असमर्थ हूं। बस आपको क्या है अब धैर्य रखना है, आपके टिप्स पर आ गए हैं कॉन्सेप्ट, तो अब मैं न्यूमेरिकल करा देता हूं 5 से 6 जितने भी मैं लाया हूं, अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल लाया हूं आपके लिए प्रीवियस ईयर से लेके सारे। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, आपको धड़ाधड़ हिलाने, बस टेंशन नहीं लेनी है, चलते जाना है। मैं कम से कम बहुत सारे न्यूमेरिकल करा दूंगा आपको, बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों पे काम करना है। किसी भी लेवल का भैया हो, कोई बुक सॉल्व नहीं करनी, कुछ नहीं करनी, केवल और केवल प्रीवियस सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होंगे जितने भी कॉन्सेप्ट हैं और पूछे जा रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा बच्चों चेक कर लेता हूँ वीडियो चल रही है कि नहीं, क्योंकि बहुत बार दिक्कत आ जाती है। तो वीडियो चल रही है बच्चों, फर्स्ट क्लास। अब आ जाते हैं बच्चों न्यूमेरिकल पर। तो मैं आपके लिए लाया हूं अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट से रिलेटिव, 6 से 7 न्यूमेरिकल, जैसे कि आपको पता है सारे कॉन्सेप्ट जितने भी हैं उन पर करा देते हैं। तो आओ बच्चों पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बच्चों, 9.8 gram of H two S O four is present, 9.8 gram of H two S O four present in 2 litre of solution, 2 की जगह 1 कर लो बच्चों, 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन, थोड़ा सा तो ट्विस्ट आए। फाइंड NORMALITY, NORMALITY निकालो बच्चों सॉल्यूशन की। कहने का मतलब है 9.88 ग्राम एच टू एस ओ फोर दे दिया बच्चों, और कितने में सॉल्यूशन में है, 1 लीटर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन में। तो मुझे बताओ कोई दिक्कत है? फिर से गुरुजी कुरेद दे, बिल्कुल आ जाओ। सॉल्यूशन कैसे निकालें बच्चों? गिवन मास कितना है बच्चों? गिवन मास है गुरुजी 9.8 ग्राम, लिख दिया। अब मुझे बताओ मोलर मास निकाल लें बच्चों, क्योंकि इक्विवेलेंट वेट चाहिए, और इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? मोलर मास अपॉन वैलेंसी बच्चों। और वैलेंसी और मोलर मास कैसे निकालें मुझे बताओ। H two S O four, H two S O four है बच्चों, एच टू एस ओ फोर का मोलर मास कितना हो जाएगा बच्चों? याद रखना है आपको 98 ग्राम। आया कैसे बच्चों? तो इधर देखो ऐसे आया, हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल्स हैं बच्चों, टू इंटू प्लस वन, भाई एक है, सल्फर एक है, वन इंटू थर्टी टू, ऑक्सीजन चार है इंटू सोलह। जब इसको टैकल करोगे आप 98 ग्राम आएगा। तो मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत होगी। अब मोलर मास की जगह 98 ग्राम रखना है। मुझे बताओ यहां पर एसिड है ये बच्चों, बिल्कुल एसिड है, तो मुझे बताओ इसकी बेसिसिटी देख ली जाए, बिल्कुल। तो जब मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊंगा बच्चों तो यहां से क्या देखने को नजर आएगा, दो एच पॉजिटिव रिलीज करते नजर आएंगे। तो मुझे बताओ कितनी हो गई एन की कंडीशन, दो। खत्म करो बच्चों, इस फॉर्मूले को हटा दूं, यहां से क्या लिख सकता हूं, मोलर मास और वैलेंसी की जगह बच्चों, तो मोलर मास की जगह लिख सकता हूं गुरुजी 98 और वैलेंसी की जगह 2। क्या आंसर आ गया बच्चों, 49 ग्राम। अब मुझे बताओ वॉल्यूम दे रखा है, बिल्कुल बच्चों वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन दे रखा है, कितना है बच्चों, 1 लीटर। खत्म कर दो। अब आपको फॉर्मूला नहीं आता क्या? बिल्कुल आता है। मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट आपका क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। इसको आप रफ कर दो, देन मैं क्या करूं, आपके फॉर्मूला यूज करके और कॉन्सेप्ट को निकाल देता हूं। क्लियर बच्चों? तो गिवन मास हो गया, मोलर मास अपॉन वैलेंसी निकाल लिया, फॉर्मूले में पुट करना है। जैसे कि आपको पता है, जिन भैया को नहीं याद फॉर्मूला याद हो जाएगा। NORMALITY का फॉर्मूला होता है गुरुजी given mass upon molar mass upon valency into one upon V in litre. खत्म करो बच्चों, वैल्यू पुट करनी है। क्या है भैया गुरुजी, ग्राम 9.8 है, मोलर मास कितना है 98 upon 2 valency into 1 upon V volume. कितना हो जाएगा बच्चों ये 1 अपॉन 10, ये कितना हो गया 5, तो ये आंसर कितना हो गया 1 अपॉन 5, तो ये आ गया 0.2। बिल्कुल बच्चों, तो 0.2 नॉर्मल।
खत्म। तो पहला आंसर क्रिस्टल क्लियर हो गया, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत हुई होगी इस कॉन्सेप्ट में। बच्चों जिन भी भैया ने कर लिया है नोट करें, हालांकि मैं क्राइटेरिया बताना भूल गया। सबसे पहले आपको ये है मेरा क्वेश्चन देखना है, क्वेश्चन के बाद आप, आपको अपने से टैकल करना है। अगर क्वेश्चन बनता है तो अच्छी बात है, अपने आप को रिवॉर्डेड करो बच्चों, नहीं बन रहा वीडियो को पॉज करो, देन मेरा सॉल्यूशन देखो। क्रिस्टल क्लियर बिल्कुल खोल देता हूं क्वेश्चन को, कैसे क्या कंडीशन होगी, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको अपने नोट्सों में ऐसे ही लिखना है, तभी आपको चीजें याद रहती हैं। कुछ नया नहीं करना ना कुछ करना, सीधी सी बात है। जैसे मैं करा रहा हूं तुरंत ऐसे ही नोट्स बनाने के, हमारे नोट्स में तो गुरुजी हिंदी लिखवा देते हैं, यही चीज एग्जाम में याद आती है बच्चों, और कुछ नहीं आता, कितना भी पढ़ो। क्लियर। दूसरे नंबर पर अगर बात करूं दूसरे क्वेश्चन की, तो बच्चों दूसरे क्वेश्चन को मैं कह देता हूं क्या बच्चों, 16 gram of, 16 gram of NaOH, 16 gram of NaOH present in 500 ml of solution, 16 gram of NaOH present in 500 gram of solution, find normality. तो बच्चों एक एसिड का करा दिया तो एक बेस का भी तो बनता है, तो आप कॉन्सेप्ट को बस दिमाग में रखा करो, आपके गुरुजी पर छोड़ दीजिए, आपको सब लेवल के क्वेश्चन में करवा देता हूं, आप टेंशन ना लो, बस आप बस फॉलो करते जाओ, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो बच्चों। क्लियर। तो सॉल्यूशन 2 क्या है, आ जाओ। 16 ग्राम NaOH है, पाँच सौ ग्रा-, पाँच सौ एम एल ऑफ सॉल्यूशन में NORMALITY निकालनी है बच्चों। क्या क्या गिवन है मुझे बताओ, गिवन मास है बच्चों? बिल्कुल है गुरुजी 16। मैं इसको 20 कर दूं तो इजी हो जाएगा, तो इसको 20 कर लो क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी बच्चों, तो इसको 20 कर लो। वैसे तो मैं आपको होमवर्क दे देता लेकिन अभी स्टार्टिंग है तो 20 कर लो। तो गिवन मास को बच्चों 20 कर लिया, हालांकि प्रीवियस ईयर में पूछा गया होगा ये, इसलिए 16 है, कोई दिक्कत नहीं। गिवन मास 20 ग्राम है। अब मुझे बताओ बच्चों इक्विवेलेंट वेट निकाल सकते हो आप NaOH का? तो बिल्कुल गुरु-, गुरुजी, कैसे निकालोगे? मोलर मास अपॉन वैलेंसी से। तो मुझे बताओ बच्चों NaOH का कैसे देखेंगे? तो सबसे पहले NaOH का पोस्टमार्टम कर लें बच्चों, आ जाओ। सोडियम मुझे बताओ, इसका पहले तो आप याद रख लो 40 ग्राम बताया भी है, हालांकि मैंने आपके लिए डाला नहीं है बच्चों, मैं माफी चाहूंगा। मैंने आपको बताया था कि जितने भी मोलर मास इंपॉर्टेंट है सबकी बना दूंगा, हालांकि आएगी वीडियो, टेंशन ना लो, 1 से 2 दिन में, ये मेरा वादा पक्का। अब सोडियम कितने, एक बच्चों 23 होता है इसका मोलर मास, ऑक्सीजन 1 है 16 होता है, हाइड्रोजन 1 है और 1 इंटू वन।
खत्म कर दो बच्चों, तो ये क्या है 40 ही आएगा। मुझे बताओ NaOH क्या है बच्चों, बेस, तो इसकी एसिडिटी देखनी है तो एसिडिटी OH देखेगा, तो मुझे बताओ Na है तो Na positive OH negative, तो कितने NaOH release हुए, वो OH रिलीज हुए हैं 1, तो मुझे बताओ नॉर्मल N क्या आ गया 1, खत्म कर दो। तो इक्विवेलेंट वेट क्या आ गया बच्चों, इक्विवेलेंट वेट आ गया गुरुजी 40 अपॉन 1, खत्म करो बच्चों। अब मुझे बताओ वॉल्यूम क्या है बच्चों सॉल्यूशन का, तो वॉल्यूम है एम एल में गुरुजी, एम एल में कितना है 500 एम एल, तो गुरुजी एम एल वाला फॉर्मूला लगाना ध्यान से, खत्म बस। अब कुछ नहीं है, आपको फॉर्मूला पता है NORMALITY का बच्चों, आपने क्या है मुझे लगता है ये लिख लिया होगा, तो मैं इसको मिटा देता हूं और अब फॉर्मूले को वैल्यू को पुट कर दो, खत्म हो जाएगी। तो क्या है बच्चों फॉर्मूले में, क्या है फॉर्मूला NORMALITY का एम एल की कंडीशन में, तो बच्चों NORMALITY का फॉर्मूला है given mass upon molar mass into valency into thousand upon volume in M L. बच्चों थोड़ा सा चेंज हो गया, एम एल है तो इंटू थाउजेंड चला गया, खत्म खेल कॉन्सेप्ट बच्चों। NORMALITY क्या हो जाएगा, गिवन मास कितना था बच्चों 20, मोलर मास कितना था बच्चों 40, वैलेंसी कितनी थी बच्चों 1 इंटू थाउजेंड अपॉन वॉल्यूम कितना है बच्चों 500। अब यहां से टैकल करो, कितना आ जाएगा बच्चों वन अपॉन टू, यहां से कितना आ गया 2, आ गया आंसर 1 मोलर, 1 नॉर्मल। मुझे नहीं लगता कोई भी दिक्कत हो रही होगी बच्चों, धड़ाधड़ चुटकी बजाते आप कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कर रहे होंगे। और बच्चों जैसा कि आपको पता है मैं छोटे लेवल से उठाता हूं और बड़े लेवल तक जाते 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 कंसीडर करता हूं। जब मैं लेक्चर को रैप अप करता हूं दिमाग की पुर्जों को खोल के खत्म करके जाता हूं। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, तीसरे क्वेश्चन पर हम आ रहे हैं। मुझे नहीं लगता इन दोनों हलवा क्वेश्चनों में आपको कोई दिक्कत हुई होगी। तीसरे क्वेश्चन पर आ जाता हूं बच्चों, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है ये, हालांकि अच्छा बच्चा तो कुछ नहीं है लेकिन सीधी सी बात है आपसे ये बनेगा ही बनेगा। आ जाओ, 6.3 ग्राम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बच्चों, उठा ही लेता हूं इसको। Question third, 6.3 gram crystalline oxalic acid, 6.3 gram crystalline oxalic acid dissolved to form 10 litre Solution, find normality. बच्चों अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये मेरा वादा है आपसे, क्योंकि मैंने आपके कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे लेवल तक खत्म कर दिया। बस मुझे एक चीज का आपको क्लू देना है, मुझे बताओ, बस मैं आपको एक चीज बताओ, 6.3 ग्राम क्रिस्टलीन ऑक्सैलिक एसिड है, वो 10 लीटर सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, NORMALITY बतानी है। अगर मैं आपको बता दूं क्रिस्टलीन ऑक्सैलिक एसिड क्या है तो आपको कुछ नहीं रह जाएगा क्वेश्चन में। तो सबसे पहले मैं बताता हूं बच्चों ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, देन क्रिस्टलीन पर पहुंचूंगा। तो ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला होता है बच्चों हमारा C double O H C double O H, crystal clear. ये होता है बच्चों क्रिस्टली ऑक्सैलिक एसिड का। हालांकि हमारे एक गुरुजी थे, उन्होंने हमें टिक्स टैक्टिक्स बताई थी, ट्रिक बताई थी इसको बताने की, मैं भी आपको बताऊंगा, लेकिन जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जब आपको पढ़ा रहा हूँ तब बताऊंगा। ओम साई गुरु आप, वहां से ऑक्सैलिक एसिड हो गया, मैलिक एसिड हो गया, ओम साई सक्निक एसिड हो गया, गुरु, अ, ग्लूटारिक एसिड हो गया, और ओम साई गुरु आप, और एस्पार्टिक एसिड हो गया। तो ये ट्रिक बताई थी, तो मैं जब आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ तब बताऊंगा। हालांकि अभी आपको ध्यान रखना है गुरुजी क्या कह रहे हैं, ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला होता है सी डबल ओ एच और सी डबल ओ एच। कहने का मतलब है अगर मैं क्रिस्टलीन बात कर दूं तो अब क्रिस्टलीन का क्या होगा गुरुजी, क्रिस्टलीन ऑक्सैलिक एसिड का। तो बच्चों याद रखना, जब भी क्रिस्टलीन ऑक्सैलिक एसिड आ जाता है तो ये दो पानी के मॉलिक्यूल से बाउंड हो जाएगा, कहने का मतलब है घिर जाएगा। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा चेंज होके C double O H, C double O H dot two H two O. तो ये फॉर्मूला हो जाएगा बच्चों, खत्म खेल। यहां से मैं मोलर मास निकाल लूंगा इसका और फिर क्वेश्चन हल हुआ है भाई। बच्चों गिवन मास दे रखा है, वॉल्यूम दे रखा है, यहां से वैलेंसी और मोलर मास निकाल लेंगे बच्चों। तो करें बच्चों टैकल। तो मुझे नहीं लगता अब आपको कोई दिक्कत होगी, जो भी कंक्लूजन था, जो भी दिक्कत आती गुरुजी ने आपको स्पष्ट कर दी। तो क्रिस्टल क्लियर बच्चों, आ जाओ, क्या करना है हमें। तो मैं क्या है क्वेश्चन को फिर से पढ़ूंगा और फिर से गिवन चीज लिखूंगा, लेकिन टैकल कर दूंगा। तो सबसे पहले बच्चों सॉल्यूशन थर्ड, तो सॉल्यूशन में क्या दे रखा है बच्चों, गिवन मास कितना है, गिवन मास है बच्चों 6.3 ग्राम, 6.3 ग्राम। मुझे बताओ बच्चों 6.3, अब मुझे बता इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालूं बच्चों इसका। तो इक्विवेलेंट वेट निकालूंगा बच्चों मोलर मास अपॉन वैलेंसी से। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, एक बार मैं देख लेता हूं ये मार्कर में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, फिर इसमें इंक भरेंगे।
दिख रहा है बच्चों? आ जाओ, थोड़ा बहुत फेडेड सा हो गया है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ब्लैक को यूज कर लेते हैं। तो क्या है, दोबारा से मैं लिख देता हूं। गिवन मास कितना है, मोलर मास कितना है, ब्लैक यूज कर लेंगे मार्कर। गिवन मास कितना है बच्चों, 6.3 ग्राम। मोलर मास इक्विवेलेंट वेट कैसे निकालेंगे बच्चों, आ जाओ। इक्विवेलेंट वेट होता है बच्चों मोलर मास अपॉन वैलेंसी। मुझे बताओ, फॉर्मूला बता चुका हूं क्रिस्टलीन ऑक्सैलिक एसिड का बच्चों, क्या है गुरुजी, C double O H, C double O H dot two H two O. यहां से कॉन्सेप्ट को खत्म कर दूं, बिल्कुल। मुझे बताओ कितने कार्बन है बच्चों, दो। कितने हैं, twelve into two plus oxygen कितने हैं बच्चों, चार। भाई इधर की कंडीशन की बात कर रहा हूं, दो और दो चार, और इधर की बात करूं छह, तो six into sixteen plus hydrogen कितने हैं बच्चों, चार इधर और दो इधर, सिक्स, तो सिक्स इंटू वन बच्चों। तो क्या कंडीशन हो जाएगी बच्चों मोलर मास की, तो यही है गुरुजी, दो कार्बन है, बारह इंटू दो कर दिया, ऑक्सीजन कितने, चार इधर दो इधर, सिक्सटीन इंटू सिक्स कर दिया, और हाइड्रोजन कितने बच्चों, चार और दो इधर हैं छह, तो क्या हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस, twenty four, sixteen into six, तो बच्चों क्या हो जाएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और छह एक six nine, ninety six plus six, तो बच्चों क्या आ गया, थर्टी और थर्टी प्लस नाइन्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा वन बच्चों थर्टी और नाइन्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स ग्राम। तो ये हमारा आ गया है मोलर मास। मोलर मास जब मुझे बताओ वन ट्वेंटी सिक्स आ गया, तो ये क्या है, एसिड है। एसिड कितने ओ एच रिलीज कर रहा है भाई, बेसिसिटी देखूंगा एसिड की, तो क्या है ओ एच, ओ एच कितने रिलीज कर रहा है, दो। तो मुझे बताओ यहां से कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होता नजर आ रहा है बच्चों, क्या लिख दूंगा, one twenty six gram upon one twenty six gram upon two. बच्चों कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर। मुझे बताइए वॉल्यूम दे रखा है बच्चों, बिल्कुल वॉल्यूम किस में है, लीटर में, तो टेन लीटर सॉल्यूशन का। मुझे बताओ फॉर्मूले में कोई दिक्कत है पुट करने में? नहीं बच्चों, करा दूं फॉर्मूले में पुट, खत्म करो जल्दी से। तो सब चीज सारा क्राइटेरिया आपको दे रखा है, बस फॉर्मूले में वैल्यू को पुट करना है बच्चों। तो मैं ब्लैक ही मार्कर यूज करूंगा। क्या है बच्चों, normality is equal to given mass upon molar mass upon valency into one upon volume in litre. Clear बच्चों, आ जाओ। तो गिवन मास कितना है बच्चों, सिक्स पॉइंट थ्री। मोलर मास कितना आया था बच्चों, वन ट्वेंटी सिक्स ग्राम। वैलेंसी कितनी आई थी, दो अपॉन में टेन लीटर, लीटर में है, खत्म करो। कितना आ जाएगा बच्चों, एक वन अपॉन टू ट्वेंटी, खत्म खेल बच्चों, कितना आ जाएगा टेन, तो one upon ten, one upon ten, तो कितना आ गया बच्चों वन अपॉन हंड्रेड, और हंड्रेड को ऊपर ले जाऊंगा जीरो पॉइंट जीरो वन नॉर्मल। खेल खत्म बच्चों, कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर। नोट करो इन तीनों, मुझे नहीं लगता इन तीन न्यूमेरिकल में आपको कोई दिक्कत हुई होगी। क्रिस्टल क्लियर बच्चों तगड़े से। अब आ जाते हैं चौथा फॉर्मूला, मतलब चौथे क्वेश्चन की तरफ, और ये थोड़ा सा मुझे लगता है थोड़ा और हार्ड होना जाएगा, क्योंकि आपको पता है मैं जीरो लेवल से उठाता हूँ, हंड्रेड लेवल तक खत्म करता हूँ। न्यूमेरिकल हर लेवल, हर थोड़े से न्यूमेरिकल को थोड़ा हार्डर करता जाता हूँ ताकि आपको भी मजा आए। चौथा लेवल, चौथा क्वेश्चन, आ जाओ बच्चों। तो ये क्या है, आ जाओ क्वेश्चन फोर्थ। इसको आप अपने आप टैकल करोगे, मैं आपसे विश्वास है, मुझे आपको विश्वास है कि आप अपने आप टैकल करोगे। For a solution of, for a solution of 49% of 49% of NaOH, NaOH, the density, the density is, for a solution of 49% of NaOH, the density is 1.8 gram per ml, find normality. बच्चों मुझे नहीं लगता आपको पलक झपकते भी इस क्वेश्चन को टाइम लगेगा, लेकिन थोड़ा सा तो हार्ड है। बच्चों मुझे बताओ क्वेश्चन क्या कहने की कोशिश कर रहा है, तो यहीं से थोड़ा सा समराइज करूंगा। बच्चों ये कहने की क्वेश्चन कर रहा है, कोशिश कर रहा है बच्चों क्वेश्चन, इसमें परसेंटेज वेट में दे रखा है भैया या गुरुजी, मुझे बताइए डेंसिटी को किस में दे रखा है गुरुजी, किस में दे रखा है, डेंसिटी दे रखी है परसेंटेज वेट दे रखा है, कुछ याद आ रहा है? अगर क्वेश्चन में परसेंटेज वेट और डेंसिटी दे तो NORMALITY का फॉर्मूला बच्चों क्या हो जाता है? क्लिक करा किया बच्चों, आ जाऊं खत्म। अगर क्वेश्चन में लिखूं नोट, बिल्कुल, अगर क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन में डेंसिटी और परसेंटेज वेट गिवन है, परसेंटेज वेट गिवन है तो NORMALITY का क्या फॉर्मूला होगा? तो NORMALITY हो जाती है बच्चों क्या, आ जाओ। तो ये कॉन्सेप्ट पहले लिखो नोट करके बच्चों, नोट्स में इंपॉर्टेंट है तगड़ा। तो आ जाओ बच्चों, क्या कहूंगा मैं, NORMALITY। अगर क्वेश्चन में डेंसिटी और परसेंटेज वेट गिवन है तो NORMALITY क्या हो जाती है बच्चों, गुरुजी हो जाती है normality is equal to percentage weight into density into thousand upon hundred into equivalent weight. कर दूं क्वेश्चन को सॉल्व बच्चों, चुटकियों में आप भी कर दोगे तो मुझे लग रहा है आपने ये लिख लिया होगा। देन हम क्वेश्चन को टैकल करते हैं, इसको जरूर लिखना क्वेश्चन के ऊपर नोट में, हालांकि मैंने कॉन्सेप्ट बताया था तब भी नोट में कराया था। तो बच्चों मैं लिख सकता हूं फॉर्मूले को, आ जाओ गुरुजी क्या हो जाएगा, normality is equal to percentage weight into density into thousand upon hundred into equivalent weight. Crystal clear बच्चों? बिल्कुल खत्म करो बच्चों, आ जाओ। NORMALITY इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, परसेंटेज वेट 49 गिवन है गुरुजी, डेंसिटी कितनी गिवन है 1.8 गिवन है गुरुजी, इंटू थाउजेंड है अपॉन में 100। इक्विवेलेंट वेट को निकाल सकता हूं गुरुजी, बिल्कुल NaOH का इक्विवेलेंट वेट निकाल दो, आपको पहले भी पता है इसका मोलर मास कितना है बच्चों 40, इक्विवेलेंट वेट कितना है या वैलेंसी कितनी है 1, क्योंकि यहां से दिख रहा है NaOH, तो ये कितना है 1, तो 40 अपॉन 1, तो लिख दूं बच्चों कितना 40 अपॉन 1। खत्म कर दो बच्चों इसको, मुझे नहीं लग रहा आपको कोई दिक्कत होगी। इसका आंसर कमेंट में लिख के बताएं मुझे। तो चार के चार सॉल्यूशन हमने क्या है क्रिस्टल क्लियर कर दिए। तो चार फॉर न्यूमेरिकल थे अच्छे अच्छे। अब अगला न्यूमेरिकल कराता हूं, इस कॉन्सेप्ट को भी क्रिस्टल क्लियर कर दिया बच्चों इस फॉर्मूले से। अब पांचवें फॉर्मूले की तरफ चलते हैं, पांचवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हालांकि आपको मजा आ रहा होगा, हर एक कॉन्सेप्ट में देने की कोशिश कर रहा हूं जो भी आ चुके हैं क्वेश्चन और जो आने की प्रोबेबिलिटी है। Calculate the normality of M by, calculate the normality of question fifth, calculate the normality of M by 40 solution of H2SO4। Normality find करनी है बच्चों, और क्वेश्चन में दे रखा है M by forty solution of H two S O four. कुछ याद आ रहा है NORMALITY और मोलैरिटी का रिलेशन? बिल्कुल आ रहा है गुरुजी। NORMALITY क्या होती है बच्चों? N into M. Normality is equal to valency into molarity. बच्चों खत्म कर दो कॉन्सेप्ट को बच्चों यहीं से, क्रिस्टल क्लियर बिल्कुल। तो NORMALITY क्या हो जाएगी? एन, एन देखनी है बच्चों, H two S O four की क्या हो जाएगी? आपको पता है एसिड है तो ये दिख रहे हैं 2, तो मुझे बताओ स्ट्रक्चर भी बना सकते हो।
जिन भी भैया को आता है ओ एच, खत्म खेल। तो मुझे बताओ बच्चों क्या हो जाएगी, टू इंटू मोलैरिटी कितनी है बच्चों, वन अपॉन फोर्टी, आंसर आ गया। NORMALITY क्या आ जाएगी बच्चों, NORMALITY आ जाएगी बच्चों क्या, one upon twenty normal. Crystal clear. Note बच्चों, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत हुई होगी, सारे कॉन्सेप्टों पर आपके न्यूमेरिकल में स्टेब्लिश करा रहा हूं। एक और न्यूमेरिकल इस पर कर लेते हैं, ये तो इसका था। अब बेस पर बात कर लेंगे सी ओ एच की। Calculate the question sixth, calculate normality of M by twenty of C A O H का होल ट्वाइस। खत्म करो। तो मुझे बताओ ये क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, तो ये बेस है बच्चों। NORMALITY और मोलैरिटी में फिर से रिलेशनशिप एन इंटू एम, खत्म करो बच्चों। वैलेंसी कितनी है सी ए ओ एच के होल ट्वाइस की, दो वैलेंसी है, तो बच्चों एन क्या हो गया टू, लगा लो सी ए ओ एच का whole twice, two C A two positive two O H negative, खत्म करो। टू इंटू मोलैरिटी कितनी है बच्चों, वन अपॉइंट ट्वेंटी, क्या आ गया बच्चों वन अपॉइंट टेन। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। तो ये छह के छह फॉर्मूले थे, मुझे नहीं लगता NORMALITY से रिलेटेड बच्चों आपको कोई दिक्कत आएगी। मैं आज मैंने NORMALITY में दो, दो, दो लेक्चर लिए, पार्ट वन पार्ट टू, लेकिन आज मैंने NORMALITY के आपके सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कर दिए, इक्विवेलेंट वेट से उठाया और NORMALITY के फॉर्मूले तक। तो आप सभी को मेरा क्राइटेरिया पता है, मैं इस लेवल तक पढ़ा रहा हूं आपको। jeemains के क्वेश्चन हिल रहे होंगे, आईआईटी लेवल के, NEET के क्वेश्चन और हिल रहे होंगे, और जितने भी स्टेट Boards हैं। तो बच्चों प्लीज़ प्लीज़ मैं आपसे इतना ही चाहूँगा एंड में, मुझे, मैं और जागरूक हूँ अपना कंटेंट, हालांकि मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ कंटेंट लाने में, लेकिन और अच्छा कंटेंट आए। प्लीज़ प्लीज़ बच्चों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, हर भैया को फायदा हो। बिल्कुल हिंदी इंग्लिश सब में कॉन्सेप्ट को और नोट्स में बहुत सारे फॉर्मूले न्यूमेरिकल के थ्रू ही कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं बच्चों। और मैं थोड़ा सा अभी जैसे जैसे आगे आते जा रहे हैं तो मैं और एडवांस अपने, अ, यूट्यूब चैनल पर एडवांस करते, करता जाऊंगा। तो बच्चों प्लीज़ मैं आज से हाथ, हाथ जोड़ के निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बच्चों, लाइक करो, सब्सक्राइब करो अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो। धन्यवाद बच्चों।